हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल में। बात करेंगे इस वीडियो में कर्मचारियों से जुड़े अपडेट की जानकारी की। चैनल पर पहली बार है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, आगे भी अपडेट्स मिलते रहेंगे। तो बात करें तो कर्मचारियों से जुड़ा हुआ बड़ा फैसला एक और सामने आया है, जिसमें मुख्यमंत्री गहलोत ने जो वित्त विनियोग विधेयक के ऊपर चर्चा करते हुए घोषणाएं की थी। कर्मचारियों से संबंधित ओपीएस लागू की गई है, साथ ही एक अप्रैल से एनपीएस भी बंद कर दिया गया है। इसके साथ ही एक बड़ा निर्णय भी किया गया है कर्मचारियों के हित में कि राज्य सरकार के विभिन्न विभाग, निगम, बोर्ड, स्वायत्तशासी संस्थाओं तथा आदि में ड्यूटी पर कार्य करते हुए कार्मिक के अगर पूर्णतः निःशक्त, डिसेबल होना या अयोग्य होने की स्थिति में उनके द्वारा स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति वीआरएस लिए जाने पर उनके आश्रितों को अब अनुकंपा नियुक्ति दी जाने की घोषणा की गई है। तो ये बड़ा निर्णय, यानी कि अगर किसी कर्मचारी की सेवा में रहते हुए कह सकते हैं किसी भी विभाग, निगम में निगम बोर्ड में ड्यूटी करते हुए जो अयोग्य हो जाता है, निःशक्त हो जाता है, वो डिसेबल हो जाता है कार्य करने में, तो अब उनको अनुकंपा नियुक्ति का जो है प्रावधान किया गया है, उनके आश्रितों को अनुकंपा नियुक्ति दी जाएगी। ये महत्वपूर्ण घोषणा की गई है कर्मचारियों के हित में। तो वित्त विभाग द्वारा ये ऑर्डर जारी किए गए हैं, जिसमें ड्यूटी पर असहाय हुए कर्मचारी के आश्रित को भी अब नौकरी मिलेगी। राज्य में कर्मचारियों के आश्रितों को नौकरी दी जाएगी। ये बड़ा फैसला कर्मचारियों के हित में। ड्यूटी के दौरान किसी भी हादसे का शिकार होकर कोई भी कर्मचारी असहाय हो जाता है, इस संबंध में वित्त विभाग ने आदेश जारी किए हैं। हालांकि इसकी घोषणा मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने इक्कीस मार्च को विधानसभा में राजस्थान वित्त विधेयक और राजस्थान विनियोग विधेयक पर चर्चा के जवाब में की थी। इस घोषणा को कर्मचारियों के लिए बड़ी सौगात के रूप में देखा जा सकता है। वित्त विभाग के प्रमुख शासन सचिव अखिल अरोड़ा अरोड़ा ने बताया कि अगर कोई राज्य कर्मचारी अपनी ड्यूटी के दौरान किसी हादसे का शिकार होकर असहाय या निःशक्त हो जाता है तो उसके आश्रित को नौकरी दी जाएगी। यह लाभ किसी कर्मचारी की मृत्यु के बाद जैसे आश्रित को दी जाने वाली anukampaniyukti है उसके समान होगा। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की जानकारी में लाया गया था कि राज्य सरकार के कई कर्मचारी ऐसे हैं जो अपनी ड्यूटी के दौरान हादसे में पूरी तरह असहाय हो गए हैं और नौकरी करने में अस, जो है सक्षम नहीं है। इस वजह से उनके परिजनों के सामने संकट खड़ा हो गया है। इस पर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने संवेदनशील निर्णय लेते हुए ऐसे कर्मचारी और परिवारों को सौगात दी है। राज्य सरकार का यह निर्णय सभी विभाग, बोर्ड, निगम आयोगों में भी लागू होगा, प्रभावी होगा। तो ये अच्छा निर्णय कह सकते हैं कर्मचारियों के हित में। जो ऐसे कर्मचारी असहाय हो जाते हैं तो उनके आर्थिक जो है संकट आता है, परिवारजनों के समय काफ़ी संकट रहता है, तो ऐसे में परिवारजनों को जो है आश्रित के रूप में anukampaniyukti मिल पाएगी। ये तो अच्छा निर्णय कर्मचारियों के हित में। इसके साथ ही जानकारी लेते हैं नवीन, वो है कि नगर पालिकाओं में भी अब आरपीएससी के जरिए होंगी भर्तियां। प्रदेश में अब नगर पालिकाओं में प्रशासनिक व तकनीकी सेवा के लिए राजस्थान लोक सेवा आयोग यानी आरपीएससी के जरिए भर्ती कराई जाएगी। इस संबंध में विधानसभा में बुधवार को राजस्थान नगर पालिका संशोधन विधेयक दो हज़ार बाईस पारित कर दिया गया है। इसके अनुसार नगर पालिका के प्रशासनिक व तकनीकी सेवा के सीधी भर्ती के पदों पर नियुक्तियाँ जो है अब राजस्थान लोक सेवा आयोग के माध्यम से करवाई जाएगी। और संसदीय कार्य मंत्री शांति धारीवाल ने इस विधेयक को चर्चा के लिए सदन में प्रस्तुत किया। विधेयक पर सदन में हुई चर्चा के बाद विधेयक के उद्देश्य व कारणों के बारे में भी बताया गया। धारीवाल ने यह भी कहा कि नगर पालिका प्रशासनिक व तकनीकी सेवा की सीधी भर्ती के पदों पर नियुक्तियाँ करने के लिए अब राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा परीक्षा आयोजित की जाएगी। अभी अभ्यर्थियों का चयन संबंधित सेवा नियमों के उपबंधों के अधीन गठित राज्य स्तरीय आयोग द्वारा किया जाता है। इसके साथ ही बात करें पेंशनर को लेकर तो अपडेट है, पेंशनर स्वयं के डाटा को शीघ्र करें अपडेट। राज्य सरकार द्वारा पेंशनर की सुविधाओं को देखते हुए दिसंबर 2021 से पेंशन का भुगतान पे मैनेजर के माध्यम से प्रारंभ कर, कर दिया गया है। उनके लिए प्रक्रियाओं को सरल किया गया है। इसके लिए पेंशनर को विभाग की वेबसाइट पर अपने स्वयं के डाटा को शीघ्र अपडेट भी करना होगा। पेंशन व पेंशनर कल्याण निदेशालय के पेंशनर संजय सोलंकी ने बताया कि पेंशन विभाग की वेबसाइट पर पेंशनर इस विभाग में अपना mobile number, Aadhaar number, PAN number, email ID दर्ज करने के साथ उनमें संशोधन भी कर सकते हैं। उन्होंने ये भी बताया कि इसके लिए लैपटॉप कंप्यूटर पर लॉगिन करना होगा और मोबाइल नंबर के विभाग में रजिस्टर्ड होने पर भविष्य में पेंशनर को एसएमएस भेजे जा सकेंगे तथा ऑनलाइन आधार अपडेट होने पर ऑनलाइन जीवन प्रमाण पत्र ई मित्र के माध्यम से भी भेजा जा सकेगा। जिन पेंशनर की आयकर कटौती हो रही है उनका पैन नंबर विभाग में भी दर्ज होना आवश्यक है, जिससे आयकर कटौती उनके पैन नंबर पर जमा की जा सके तथा आयकर निर्धारण में टीडीएस का क्रेडिट भी मिल सके। फॉर्म सोलह जारी किया जा सके। पैन नंबर के अभाव में आयकर निर्धारण में टीडीएस का क्रेडिट भी पेंशनर को मिलना कठिन होगा, क्योंकि फॉर्म नंबर सोलह भी जारी नहीं हो पाएगा। तो ये पेंशनर के लिए भी खबर है कि वो अपने डाटा को शीघ्र अपडेट कर ले पेंशनर की वेबसाइट पर। तो ये तमाम तरह के न्यूज़ अपडेट थे आप सभी कर्मचारियों से जुड़े हुए और कर्मचारियों के लिए। Thank you. Video अच्छा लगे तो एक लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।